Subscribe KALYANI Online Classes channel for all exams.
नमस्कार साथियों, आपका पुनः एक बार स्वागत है KALYANI ONLINE CLASSES के इस वीडियो में। दोस्तों, ये शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन का हमारा दूसरा वीडियो है। दोस्तों, अगर पहले वीडियो की बात करें, मैं आपसे थोड़ा एक मिनट लेना चाहूँगा आपका आज। एक्चुअली जो फर्स्ट वीडियो है हमारा, उसके अंदर दो क्वेश्चन आए हैं, क्वेश्चन नंबर 29 और क्वेश्चन नंबर 38। 38 जो क्वेश्चन है वो है आंध्र प्रदेश मुक्ति विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी। वीडियो में उसका उत्तर 1985 बताया गया है। दोस्तों, ये उत्तर गलत है। जो आंध्र प्रदेश मुक्ति विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना जो है की गई है अठारह सौ बयासी, सॉरी उन्नीस सौ बयासी में, 1982 में की गई है। तो प्लीज़ आप इसका उत्तर सही कर लीजिएगा। मैंने कमेंट करके पिन भी कर दिया है वीडियो में, तो प्लीज़ आप उसको एक बार सही करिएगा, वो थोड़ा उत्तर गलत है। 1982 में ही आंध्र प्रदेश मुक्ति विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। और दूसरा क्वेश्चन है 29, 28, हाँ 29 क्वेश्चन है। क्वेश्चन है बचपन का घर, विद्यालय को बचपन का घर किसने कहा है। दोस्तों, वीडियो में पेस्टोलॉजी उसका उत्तर बताया गया है। एक्चुअली इसी क्रम में जैसे कि आप देखें कि बच्चों का घर या बचपन का घर, मौर्य मॉन्टेसरी ने इसको बच्चों, बच्चों का घर कहा है, विद्यालय को बच्चों का घर। और एक दो जगह पर, एक दो किताबों में अलग-अलग ये मेरे को जो बचपन के घर की बात करें तो ये भी जो है पेस्टोलॉजी के द्वारा ये कथन दिया गया है, ये मिला है, इसीलिए जो इसका उत्तर है वो पेस्टोलॉजी किया गया है। लेकिन आपसे एक अनुरोध है कि आप इस उत्तर, इस जो प्रश्न है याला कि बच-, विद्यालय को बचपन का घर किसने कहा है, इसका आप एक बार आप भी अपने स्तर से पुनः इसको चेक कर लें, क्योंकि मैंने जो अलग-अलग किताबों में पढ़ा है इसमें मौर्य मॉन्टेसरी भी है और पेस्टोलॉजी भी है, तो मैं नहीं चाहता ये प्रश्न आपका गलत हो। कृपया आपसे अनुरोध है कि आप इस प्रश्न के उत्तर को एक बार पुनः अपने स्तर से जांच लें। और बच्चों का घर और बचपन का घर, अगर बचपन के घर की बात करें तो पढ़ा मैंने पेस्टोलॉजी है, लेकिन अगर नेट वगैरह पर हम लोग सर्च करते हैं या फिर आई थिंक राम सकल पांडे की बुक में जो है या रमन बिहारी लाल की बुक में ये मौर्य मॉन्टेसरी के द्वारा कहा गया शब्द है, तो इसका थोड़ा कंफ्यूजिंग है, इसके उत्तर कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है इसके उत्तर में। कृपया करके आप इसको एक बार अपने स्तर से जांच लें। दोस्तों, ये हमारा सेकंड पार्ट है। ये दोनों जो क्वेश्चंस थे पिछले वीडियो में, इनमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है और आपसे मैं उम्मीद ऐसी करता हूँ कि आप इसको एक बार देखेंगे अपने स्तर से भी। आ, कहने का मतलब केवल यही है कि आपका प्रश्न किसी भी स्तर पर गलत न हो। तो अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप जो हैं कृपया कमेंट्स करें ही, मैंने आपसे बता ही रखा है ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। मैं अपने स्तर से भी उसको जांचूंगा दोबारा, और जो मेरे वरिष्ठ साथी हैं मैं उनसे भी इसको एक बार डिस्कस करूंगा। ये सेकंड पार्ट है दोस्तों। सेकंड पार्ट में भी हम 40 क्वेश्चंस पर आज डिस्कस करने वाले हैं एजुकेशनल मैनेजमेंट पर। तो बिना कोई देर किए हम अपना शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। और आप किस प्रकार तैयारी करें असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम की, क्या क्या आपको पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, इस पर भी एक वीडियो मैं सोच रहा हूँ बनाने का, और हम लोग चर्चा करें उस पर। तो थोड़ा समय दीजिए, मैं आज या कल में ही आपको एक दूसरा वीडियो इस पर दूंगा। अभी कॉलेज थोड़ा बंद है तो इस समय काम किया जा सकता है संभवतः। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो, शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट। दोस्तों अगर बात करें हम इस वीडियो की, तो इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है, शैक्षिक प्रशासन हेतु कौशलों की आवश्यकता होती है। तो कौन से कौशलों की आवश्यकता होती है शैक्षिक प्रशासन हेतु? तकनीकी कौशल की, व्यावसायिक कौशल की, मानवीय कौशल की या संप्रत्यात्मक एवं मानवीय कौशल की। दोस्तों अगर बात करें शैक्षिक प्रशासन हेतु कौशलों की आवश्यकता, तो वो संप्रत्यात्मक एवं मानवीय कौशल की आवश्यकता होती है शैक्षिक प्रशासन हेतु। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन हेतु आवश्यक है स्थिरता, गत्यात्मकता, अपरिवर्तनशीलता या अनिरंतरता। दोस्तों शैक्षिक प्रशासन हेतु अगर आवश्यक है तो वो आवश्यक है आपका गत्यात्मकता। गत्यात्मकता की आवश्यकता शैक्षिक प्रशासन हेतु होती है। शैक्षिक प्रशासन का एक सिद्धांत है, हमारे ऑप्शंस हैं कार्य एकीकरण का सिद्धांत, अधिकार व उत्तरदायित्व का सिद्धांत, कर्मचारी विभाजन का सिद्धांत या संपूर्ण नियंत्रण का सिद्धांत। दोस्तों अगर शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत की बात करें तो उसमें अधिकार व उत्तरदायित्व का सिद्धांत एक है, ये सिद्धांत है अधिकार व उत्तरदायित्व का सिद्धांत। अगला प्रश्न देखते हैं। सहभागी प्रबंधन में सॉरी सहभागी प्रबंधन के लिए जाने वाले तीन निर्णय हैं। पहला है आपका सामाजिक, राजनीतिक एवं भौतिक। दूसरा है हमारा बौद्धिक, नैतिक एवं राजनीतिक। तीसरा है हमारा सामाजिक, बौद्धिक व नैतिक। और चौथा है हमारा सामाजिक, आर्थिक एवं कर्मचारी संबंधित।
दोस्तों, जो इसका सही उत्तर है, जो सहभागी प्रबंधन के लिए जाने वाले तीन निर्णय हैं, वह है हमारा सा, सामाजिक, आर्थिक एवं कर्मचारी संबंधित। डी ऑप्शन इसका ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह डी है, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सहभागी प्रबंधन का अन्य नाम है। ऑप्शंस हैं हमारे कर्मचारी सहभागिता, कर्मचारी सुधार, अधिनायकवाद, अहस्तक्षेपी प्रबंधन। ये इसके ऑप्शंस थे। तो जो इसका सही उत्तर है वह है कर्मचारी सहभागिता। जो सहभागी प्रबंधन है उसको कर्मचारी सहभागिता के नाम से भी जाना जाता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। बहुकारक नेतृत्व प्रश्नावली उपकरण अनुपयुक्त है। प्रजातंत्रीय वातावरण, अहस्तक्षेपी वातावरण, आधिकारिक वातावरण और नौकरशाही वातावरण। दोस्तों, बहुकारक नेतृत्व प्रश्नावली उपकरण अनुपयुक्त है, इसमें से किसके लिए अनुपयुक्त है? तो देखिए, इसमें से अनुपयुक्त है ये नौकरशाही वातावरण के लिए, जो बहुकारक नेतृत्व हमारी प्रश्नावली है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक नेतृत्व शैली है? बहुकारक शैली, अधीनस्थ सहयोग, पिता तुल्य या स्वच्छंदता। दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सी एक नेतृत्व शैली है? वो पिता तुल्य है। अगले क्वेश्चन की तरफ, नेता अपने कर्मचारी की पूर्ण देखभाल करता है और उनकी वचनबद्धता का पात्र होता है, यह कथन संबंधित है। मध्यवर्ती शैली से, रूपांतरण शैली से, पिता तुल्य शैली से या करिश्मा शैली से। दोस्तों, इसका जो सही उत्तर होगा वह है पिता तुल्य शैली से। सी ऑप्शन इसका सही है। जो नेता अपने कर्मचारी की पूर्ण देखभाल करता है और उनकी वचनबद्धता का पात्र होता है, यह पिता तुल्य शैली से संबंधित है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मध्यवर्ती शैली के दो प्रमुख आधार हैं, पुरस्कार एवं दंड, प्रासंगिक पुरस्कार एवं आप अपवाद द्वारा प्रबंधन, अनुशासन एवं दंड या हस्तक्षेप। दोस्तों, अगर मध्यवर्ती ट्रांसैक्शनल शैली की अगर प्रमुख आधारों की बात करें, जो दो प्रमुख आधार हैं इसके, तो वह है प्रासंगिक पुरस्कार एवं अपवाद द्वारा प्रबंधन। ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेतृत्व क्रिया अनुसूची के अनुसूची में पद हैं, मतलब कितने पद हैं नेतृत्व क्रिया की अनुसूची में? पचास पहला ऑप्शन है, दूसरा है बीस, तीसरा है तीस और चौथा ऑप्शन है हमारा दस। तो दोस्तों जो सही उत्तर है इसका वह है थर्टी, सी ऑप्शन इसका सही है। नेतृत्व जो क्रिया है उसमें अनुसूची में जो पदों की संख्या दी गई है वह तीस दी गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एलपी ऑब्जर्वर मापित करता है नेता को, अधीनस्थों को, सी ऑप्शन है अधीनस्थों की प्रतिक्रियाओं को और डी ऑप्शन है नेता एवं अधीनस्थों को। दोस्तों जो सही उत्तर है, जो एलपी ऑब्जर्वर मापित करता है, ये करता है अधीनस्थों की प्रतिक्रियाओं को। सी ऑप्शन हमारा जो है इसमें सही है इसका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। L P thirty one self मापित करता है। देखिए एल पी थर्टी वन जो मापित मापनी है ये किसको मापित करती है? ए ऑप्शन है अधीनस्थों को, बी ऑप्शन है नेता स्वयं तथ्यों को, सी ऑप्शन है अधीनस्थों के प्रेक्षण को और डी ऑप्शन है नेता एवं अधीनस्थों को। दोस्तों जो सही उत्तर है इसका, जो L P thirty one self मापित करती है वो नेता एवं नेता स्वयं तथ्यों को ये जो है मापित करती है मापनी। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। निर्णय लैटिन भाषा के शब्द से बना है। देखिए डिसीजन, डेसिडियर, डिसाइड या डेसिडम, ये चार वर्ड हैं जो निर्णय, डिसीजन जो आपका लैटिन कहें कि जो निर्णय, निर्णयन लैटिन भाषा के शब्द डेसिडियर से बना है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। डेसिडियर लैटिन भाषा का वो शब्द है जिससे निर्णयन बना है। अगला प्रश्न देखते हैं इसी क्रम में। संस्थागत नियोजन प्रक्रिया का तृतीय चरण है। उद्देश्य निर्धारण पहला ऑप्शन है, चयनित लक्ष्य के अनुरूप कार्यक्रम दूसरा ऑप्शन है, प्रगति विवरण तीसरा ऑप्शन है और चौथा ऑप्शन है हमारा मूल्यांकन के आधार पर आवश्यक संशोधन। दोस्तों जो उसका सही उत्तर है संस्थागत नियोजन प्रक्रिया का जो तृतीय चरण है वह है चयनित लक्ष्य के अनुरूप कार्यक्रम। ऑप्शन बी हमारा ठीक है, चयनित लक्ष्य के अनुरूप कार्यक्रम। अगला प्रश्न देखते हैं। कीथ डेविस ने सफल नेता के चार गुण बताए हैं। जो कीथ डेविस हुए हैं, ध्यान रखिएगा, कीथ डेविस ने सफल नेता के जो चार गुण बताए हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है बुद्धिमत्ता, करिश्मा, प्रेरक और कुशल संचालक। दूसरे ऑप्शन बताया है उसने सामाजिक परिपक्वता, बुद्धिमत्ता, अंतःप्रेरणा व उपलब्ध चाल, उपलब्धि चालक, मानवीय संबंध अभिवृत्ति। ये चार गुण बताए हैं। तीसरा ऑप्शन है सामाजिक परिपक्वता, करिश्मा, प्रेरक और कुशल संचालक। और डी ऑप्शन में है करिश्मा, सहभागी, सहयोगी और पिता तुल्य। दोस्तों, जो कीथ डेविस ने एक सफल नेता के जो चार गुण बताए हैं वो हमारा जो ऑप्शन बी है वो ठीक है। इसमें उन्होंने सामाजिक परिपक्वता बताया है, बुद्धिमत्ता बताया है, अंतःप्रेरणा व उपलब्धि चालक बताया है और साथ में मानवीय संबंध अभिवृत्ति जो है उन्होंने बताया है। तो ये चार गुण एक सफल नेता के होते हैं कीथ डेविस के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी क्यू एम का बृहद रूप है टाइम क्वालिटी मैनेजर, दूसरा ऑप्शन है time quantity management, third option है टाइम क्वालिटी मैनेजमेंट और फोर्थ ऑप्शन है हमारा टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है टी क्यू एम का option D total quality management है, ये इसका सही उत्तर है। T Q M is equal to total quality management. Next question देखते हैं। शैक्षिक संगठन में पाया जाने वाला एक आदेशानुपालन है। पहला ऑप्शन है मानदंड परक अनुदेश पालन, बी ऑप्शन है पारिश्रमिक आधारित अनुदेशन पालन, सी ऑप्शन है विमुखता परक आदेश अनुपालन और डी ऑप्शन है अवपीड़क कार्य संलग्नता। दोस्तों शैक्षिक संगठन में जो पाया जाने वाला आदेश अनुपालन है वह है आपका मानदंड परक आदेश अनुपालन। ये शैक्षिक संगठन में पाया जाने वाला एक आदेशानुपालन है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों, अगला जो प्रश्न है, प्रभावी निर्णयन हेतु आवश्यक है। क्या आवश्यक है देखते हैं। पहला ऑप्शन है अधीनस्थों का सहयोग, बी ऑप्शन है विकल्पों के चयन में समय आवश्यक व प्राप्त आंकड़ों का गहनता से अध्ययन, सी ऑप्शन है हमारा समय पर निर्मित एवं क्रियान्वित करना, या उपरोक्त सभी। दोस्तों, इसका जो सही उत्तर है वह उपरोक्त सभी है। ऑप्शन डी हमारा ठीक है। प्रभावी निर्णय हेतु आवश्यक जो है अधीनस्थों का सहयोग, विकल्पों के चयन के समय आवश्यक व प्राप्त आंकड़ों की गहनता से अध्ययन और समय निर्म-, समय पर निर्मित एवं क्रियान्वित करना, ये जो है प्रभावी निर्णय हेतु आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लक्ष्य प्रधान प्रबंधन विकसित हुआ। लक्ष्य प्रधान प्रबंधन जो विकसित हुआ है, ऑप्शंस हमारे हैं 1954 में, 1964 में, 1960 में, 1972 में। तो दोस्तों, जो लक्ष्य प्रधान प्रबंधन जो विकसित हुआ है वह हुआ है 1964 में, 1964 में। बी हमारा ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। लक्ष्य प्रधान प्रबंधन को विकसित करने का श्रेय जाता है, किसे जाता है? ऑप्शंस हमारे हैं Max Weber, Elton Mayo, Peter F Drucker या एम पी फॉलेट। ये हमारे ऑप्शंस हैं इसमें। तो दोस्तों, प्रधान जो लक्ष्य प्रधान प्रबंधन को विकसित करने का जो श्रेय जाता है वो जाता है पीटर एफ ड्रॉकर को। ऑप्शन सी आ, हमारा इसका सही उत्तर है। पीटर एफ ड्रॉकर ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने लक्ष्य प्रधान प्रबंधन को विकसित किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेतृत्व की किस शैली में संपूर्ण शक्तियां नेता के पास केंद्रित रहती हैं? ऑप्शंस हमारे हैं आधिकारिक शैली, दूसरा है हमारा प्रजातांत्रिक शैली, तीसरा है अहस्तक्षेपी शैली और चौथा है रूपांतरण शैली। दोस्तों, जो नेता होता है या नेतृत्व, नेता की बात यहाँ ने, नेतृत्व की किस शैली में संपूर्ण शक्तियां नेता के पास केंद्रित रहती हैं? अगर नेता की बात करें जो नेतृत्व करते समय संपूर्ण शक्तियां उसके पास जो केंद्रित होती हैं वह होती हैं आधिकारिक जो शैली होती है वो उसके पास केंद्रित रहती है। ऑप्शन ए इसका ठीक है, आधिकारिक शैली। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The leader behaviour description questionnaire L B D Q, ध्यान रखिएगा, the leader behaviour description questionnaire किस बिंदु पैमाने पर आधारित है?
ऑप्शन ए पाँच बिंदु पैमाना, ऑप्शन बी चार बिंदु पैमाना, ऑप्शन सी तीन बिंदु पैमाना और ऑप्शन डी है द्वि बिंदु पैमाना। तो दोस्तों जो the leader behaviour description questionnaire है वह आधारित है पाँच बिंदु पैमाने पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शैक्षिक नियोजन के जनांकिकीय प्रक्षेपण उपागम का एक लाभ है। ऑप्शंस हमारे हैं विशिष्ट जनसंख्या का ज्ञान, ऑप्शन बी है प्रत्येक स्तर की जनसंख्या के जनांकिकीय गुणों का पूर्ण गहनता से अध्ययन, ऑप्शन सी है छात्र विशेष का ज्ञान और ऑप्शन डी है शिक्षक छात्र संबंध का ज्ञान। तो दोस्तों जो शैक्षिक नियोजन के जनांकिकीय प्रक्षेपण उपागम का एक लाभ यह है कि इससे जो है प्रत्येक जो हमारा प्रत्येक स्तर की जनसंख्या के जनांकिकीय गुणों का पूर्ण गहनता से अध्ययन होता है। बी ऑप्शन इसमें ठीक है, बी ऑप्शन प्रत्येक स्तर की जनसंख्या के जनांकिकीय गुणों की पूर्ण गहनता से अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The theory of social and economic organisation के लेखक हैं। ऑप्शंस हमारे हैं टेलर, दूसरा ऑप्शन है फेयोल, तीसरा ऑप्शन है मैक्स वेबर और फोर्थ ऑप्शन है हमारा लूथर ग्यूलिक। दोस्तों जो इसका सही उत्तर है the theory of social and economic organisation के जो लेखक हैं वह हैं मैक्स वेबर। मैक्स वेबर के द्वारा ही यह पुस्तक the theory of social and economic organisation लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नौकरशाही का एक प्रमुख तत्व है। ऑप्शंस हैं हमारे पदानुक्रमिकता, दूसरा ऑप्शन है कार्य एकीकरण, तीसरा ऑप्शन है अप्रशासकीय वर्ग और चौथा ऑप्शन है डी व्यक्तिगत संबंध। दोस्तों जो इसका सही उत्तर है, नौकरशाही का जो प्रमुख तत्व है उसमें पदानुक्रमिकता जो है इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नवोदय विद्यालय की स्थापना का सुझाव किसने दिया था? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1979 ने या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1990 ने, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 ने या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों जो नवोदय विद्यालय हैं, जवाहर नवोदय विद्यालय, जो स्थापना का सुझाव दिया था वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 ने दिया था। ये जो है ग्रामीण जो टैलेंटेड बच्चे हैं उनके लिए खोले जाने वाले स्कूल हैं। राजीव गांधी महोदय ने जो है इसको मतलब कह सकते हैं कि शुरू किया था एक तरीके से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1979 उन्नीस की राष्ट्रीय शिक्षा नीति में किस शैक्षिक संरचना को स्वीकार किया गया था? दोस्तों ध्यान रखिएगा 1979 में शैक्षिक संरचना जिसको स्वीकार किया गया था, इसमें ऑप्शंस ए ऑप्शन है ten plus two plus three, पहला ऑप्शन है। दूसरा हमारा ऑप्शन है आपका eleven plus three, next option है हमारा C eight plus four plus three और डी ऑप्शन है हमारा ten plus two plus two. तो दोस्तों जो 1979 में जो शैक्षिक संरचना थी जिसको स्वीकार किया गया था वो option C eight plus four plus three को स्वीकार जो है उसमें किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह वन बी कब छोड़ा गया? पहला ऑप्शन है 15 अगस्त 1980 को, दूसरा ऑप्शन है 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को, तीसरा ऑप्शन है 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी को और चौथा ऑप्शन है 30 अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी को। तो दोस्तों जो भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह जो वन बी जो छोड़ा गया है वह छोड़ा गया है आपका 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को, इसको छोड़ा गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंप्यूटर सहायता अनुदेशन सी ए आई का विकास किया था, विकास किसने किया है? पहला ऑप्शन है हमारा एच हेलोरिथ ने, दूसरा ऑप्शन है हमारा चार्ल्स बेबेज ने, सी ऑप्शन है हमारा स्टुलस एवं डेविस ने और डी ऑप्शन है जे एल किल्वी ने। तो दोस्तों जो कंप्यूटर सहायता अनुदेशन है सी ए आई है, उसका जो विकास किया है वो जे एल किल्वी के द्वारा इसका विकास किया गया है, साहित्य कंप्यूटर सहायता अनुदेशन का, J L Kilby. Question number तीस, यूनेस्को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा आयोग 1972 के प्रतिवेदक का नाम है। Option A secondary education report, option B university education report, option C Edgar Faure report और option D learning to be. तो यूनेस्को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बहत्तर के जो प्रतिवेदक का नाम है वह है learning to be. Option D हमारा इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम प्रारंभ किया गया? पहला ऑप्शन है 1950, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चौंसठ और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ बयासी। तो दोस्तों जो भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था वह किया गया था उन्नीस सौ बावन में, 1952 में इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में बालिका के लिए पहला स्कूल कब खोला गया? ऑप्शंस हैं हमारे 1848 पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है 1905, तीसरा ऑप्शन है 1813 और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो भारत में बालिकाओं के लिए पहला स्कूल खोला गया था वो 1848 में खोला गया था सावित्रीबाई फूले के द्वारा। 1948 में पहले बालिका विद्यालय की स्थापना हुई थी इनके द्वारा। इससे पहले बालिकाओं के लिए इंडिविजुअल कोई स्कूल नहीं था। आगे बढ़ते हैं। अमेरिका की शैक्षिक संरचना के एट फोर का अर्थ है। ऑप्शन ए किंडरगार्टन के बाद आठ वर्ष की प्राथमिक शिक्षा तथा चार वर्ष का हाई स्कूल। ऑप्शन बी आठ वर्ष के बाद चार वर्ष की प्राथमिक शिक्षा। उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों जो सही उत्तर है वो है इसका ऑप्शन ए किंडरगार्टन के बाद आठ वर्ष की प्राथमिक शिक्षा तथा चार वर्ष का हाई स्कूल। ये अमेरिका की जो शिक्षा संरचना के के एट फोर का अर्थ है वो यही है कि किंडरगार्टन के बाद आठ वर्ष की प्राथमिक शिक्षा तथा चार वर्ष का हाई स्कूल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। व्यक्तिगत एवं संगठनात्मक निर्णय की अवधारणा दी साइमन ने, फेयोल ने, ऑप्शन सी बर्नार्ड ने या ऑप्शन डी कुंट्ज ने। तो दोस्तों जो व्यक्तिगत एवं संगठनात्मक निर्णय की अवधारणा दी है वो बर्नार्ड ने दी है। बर्नार्ड के द्वारा ही ये अवधारणा दी गई है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो हमारा अगला क्वेश्चन है, नेतृत्व कौशल अनुसूची का निर्माण हुआ। ऑप्शन ए 1960 में, ऑप्शन बी 1954 में, ऑप्शन सी 1985 में और ऑप्शन डी 1990 में। तो दोस्तों जो आपकी नेतृत्व कौशल अनुसूची है उसका जो निर्माण हुआ था वो 1985 में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेतृत्व क्रिया अनुसूची का निर्माण हुआ। ऑप्शंस हमारे हैं 1950 में, दूसरा ऑप्शन है 1973 में, तीसरा ऑप्शन है 1989 में और चौथा ऑप्शन है 1993 में। दोस्तों नेतृत्व क्रिया की बात करें, जो क्रिया पहला क्वेश्चन कौशल था और इसमें नेतृत्व क्रिया अनुसूची का जो निर्माण हुआ है वो 1993 में हुआ है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अधीनस्थों को निर्णयन प्रक्रिया में समाहित करना, अधीनस्थों से सलाह लेना एवं उनकी त्रुटियों में सहनशीलता से सुधार किस शैली की विशेषता है? हमारे ऑप्शन है रूपांतरण शैली, ऑप्शन बी है पितातुल्य शैली, ऑप्शन सी है सहभागी शैली और ऑप्शन डी है सहयोगी शैली। दोस्तों, अधीनस्थों को निर्णय प्रक्रिया में समाहित करना, अधीनस्थों से सलाह लेना एवं उनकी त्रुटियों में सहनशीलता से सुधार जो होता है वो किया जाता है सहभागी शैली के द्वारा। सहभागी शैली वो शैली है जिसमें जो हमारे अधीनस्थ हैं, जो अपने अधीनस्थ आपके कार्य कर रहे हैं, उनके आप निर्णय प्रक्रिया में उनको शामिल कर सकते हैं, उनको उनकी सलाह भी ले सकते हैं और उनकी कोई गलतियां हैं तो उनको सहनशीलता से उसमें सुधार किया जा सकता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेतृत्व मापने हेतु अपनाया जाने वाला उपकरण है। पहला ऑप्शन है रेटिंग स्केल, दूसरा है प्रश्नावली, तीसरा है प्रक्षेपण और डी ऑप्शन है क व ख में ए और बी दोनों, ए और बी, ए और बी मतलब दोनों ऑप्शन इसमें हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ए और बी ये कहा गया है इसमें, तो उसका सही उत्तर डी ही है, ए और बी, ए और बी इसका सही उत्तर है। मतलब रेटिंग स्केल और प्रश्नावली जो है ये दोनों ही मापनी हैं जिनके द्वारा आप जो है नेतृत्व मापने हेतु जो है इन अनुसूचियों का, इनका जो है आप इन स्केल्स का, इन टेस्ट का जो है यूज़ कर सकते हैं, रेटिंग स्केल का और प्रश्नावली का। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, काइजेन शब्द का अर्थ है। ऑप्शन ए समूह कार्य, ऑप्शन बी व्यक्तिगत अनुशासन, ऑप्शन सी अच्छे के लिए परिवर्तन और ऑप्शन डी है गुणवत्ता व्रत। दोस्तों जो काइजेन शब्द का जो अर्थ है वो है अच्छे के लिए परिवर्तन। अच्छे के लिए परिवर्तन जो है काइजेन शब्द का एक अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? हमारे जो ऑप्शंस हैं इसमें पहला है शैक्षिक पर्यवेक्षण एवं प्रजातांत्रिक प्रत्यय, ऑप्शन बी है शैक्षिक पर्यवेक्षण विद्यालय अंतःक्रिया में सुधार, ऑप्शन सी है शैक्षिक पर्यवेक्षण शिक्षण अधिगम व्यवस्था में कठोरता ला कठोरता ला, लाता है और शैक्षिक पर्यवेक्षण नेतृत्व दक्षता लाता है। दोस्तों जो कथन असत्य है इन चारों में से वो कथन आपका डी, सॉरी जो सी ऑप्शन है, गा कह सकते हैं, ये तीसरा ऑप्शन है, यह ऑप्शन गलत है, असत्य है कि शैक्षिक पर्यवेक्षण शिक्षण अधिगम व्यवस्था में कठोरता लाता है, यह ऑप्शन जो है गलत है।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न। मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आपको ये प्रश्न ज़रूर समझ में आए होंगे। और आपसे फिर पुनः वही बात कहना चाहूँगा कि अगर किसी क्वेश्चन पे आपको शंका है तो आप प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में दें, उसका समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। यद्यपि पूरा प्रयास किया गया है कि किसी भी प्रश्न में कोई गलती न हो, अगर त्रुटिवश या भूलवश किसी प्रश्न में कोई गलती होती है तो उसका समाधान अवश्य होगा। दोस्तों गलती भी देखिए तब होती है, अब मैं इसमें क्या आपको बता सकता हूँ कि क्वेश्चंस जो है अलग-अलग बुक्स में जो है एक ही बुक्स में आंसर कुछ है और दूसरी में आंसर कुछ है, पढ़ना पड़ता है। और थ्योरी में भी बुक जो क्वेश्चंस हैं वो अलग-अलग उनके आंसर दिए होते हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाता है कभी-कभी किसी क्वेश्चन का जो आंसर है सही उत्तर प्राप्त करना। लेकिन प्रयास मेरा यही रहता है कि आपको सही उत्तर मैं दे पाऊँ। अगर फिर भी एक किसी क्वेश्चन में अगर आपको शंका है तो प्लीज़ आप उसको कमेंट्स में लिखें, मैं उसका समाधान करने का प्रयास करूंगा। और हाँ, अगर आप दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें वीडियो को, अधिक से अधिक शेयर करें। आ, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जिसका पार्ट थर्ड है शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन। नमस्कार।